हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं Ashish Rao sir, team zoology CLC Sikar से आप सभी बच्चों का CLC के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे बेटा स्वागत किया जाता है। हम आज का जो अपना डिस्कशन रहेगा पेपर का वो है मेजर सेवन। उससे पहले आप सभी को ये कहता हूं बेटा कि जो अपना पैकेज आया है अभी नया जो लॉन्च हुआ है सिक्स बुक्स का, जिसमें डिफरेंट टाइप के जो क्वेश्चंस हैं उनकी प्रैक्टिस के लिए बनाए गए हैं। जैसे बायोकेम डीटीएस जो है, बायो की और केमिस्ट्री की जो डीटीएस बुक है वो हो गया, ठीक है, फिजिक्स इको हो गया, और प्रीवियस ईयर जो है वो बुक्स उसके अंदर इंक्लूड है। आप उन उनके अंदर बेटा बार बार प्रैक्टिस करते रहे, जिससे आपका जो स्कोर है वो ग्रेजुअली इंप्रूव होता रहे और आपका जो स्कोर है वो काफी अच्छा है, काफी अच्छी रैंक स्कोर कर पाएंगे बेटा उसको सोल्व करने से आप, ठीक है। तो आज हम डिस्कस कर रहे हैं अभी अपना जो पेपर है, ठीक है, उसके बारे में जूलॉजी का। तो यहां पर जो सेक्शन ए है उसके अंदर टोटल 35 क्वेश्चन दिए गए हैं। उन 35 क्वेश्चन के अंदर से क्या है, हमें सभी ए टू जेड वन से लेकर जैसे 101 से 135 तक जितने क्वेश्चन हैं वो सभी करना कंपलसरी है। तो कंपलसरी है तो इसका कारण क्या बेटा, हम एक भी नहीं छोड़ सकते, ठीक है। हाँ, अगर हमें नहीं आता और हमने उसको अटेम्प्ट कर दिया तो नेगेटिव मार्किंग जो है वो माइनस वन है, और एकदम करेक्ट है तो उसके फोर मार्क्स अपने को मिलेंगे। हाँ बेटा, क्वेश्चन नंबर 101 से हम डिस्कस करेंगे अपने पेपर में, ठीक है। तो 101 में दिया गया है कि जो बायलैटरल सिमेट्रिकल ऑर्गेनिज्म होना चाहिए, सूडोसिलोमेट होना चाहिए, ठीक है। द्विपार्श्व समिति और कूटगुहिक जंतु कौन सा इनमें से किसको एग्जाम्पलीफाइड किया गया है। तो जो बायलैटरल सिमेट्री है उसमें क्या होता है, ऑर्गेनिज्म को एक प्लेन से ही, सिंगल प्लेन से दो इक्वल हाफ में डिवाइड किया जाता है, लेफ्ट एंड राइट। जैसे हमारे सेंटर एक्सिस से पास कर दिया जाए तो लेफ्ट राइट दो इक्वल हाफ बढ़ जाएंगे, जैसे यहां पर दिखाया गया बेटा हमने, ठीक है। ये समझाने के लिए डायग्रामेटिकली हमने रिप्रेजेंट किया। दूसरा सूडोसिलोमेट, फॉल्स सिलोम जो है वो प्रेजेंट होगा, ट्रू सिलोम नहीं है बेटा वहां पर, ठीक है। पैचेज के रूप में जो मिजोडर्म है वो लाइन कैविटीज के अंदर प्रेजेंट होगा। तो ये किसको शो कर रहा है, सूडोसिलोमेट को। जो सूडोसिलोम है बेटा उसको रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ये ध्यान रखना कि जो सूडोसिलोम है वो सबसे पहले जो अपने राउंड वॉर्म थे उनके अंदर देखा गया था। और राउंड वॉर्म जो है बेटा वो एस्केलमेंथिस होते हैं, जिनको नेमेटोड्स या नेमेटिहेलमिन्थिस के नाम से भी हम जानते हैं, ठीक है। तो आंसर हो गया एस्केलमेंथिस, एनालिड्स नहीं आ सकते, बाइलेटरल सिमेट्री तो है लेकिन ये सिलोमेट्स होते हैं। टीनोफोरा रेडियल सिमेट्री होता है बेटा और ए सिलोमेट है, ये भी नहीं आएगा। प्लेटी एलमेंथिस जो है बेटा उनके अंदर सूडोसिलोम, सिलोम है ही नहीं, ए सिलोमेट होते हैं बेटा। सिमेट्री तो आ गई लेकिन ये नहीं रहेगा, ठीक है। रेड जो बाइलेटरल सिमेट्री तो प्रेजेंट है लेकिन सिलोम नहीं है, तो ये भी आंसर नहीं रहा, आंसर हो गया अपना फर्स्ट, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, question number 102, match the following organism with their common name. भाई जो जंतु दिए गए हैं उनको उनके सामान्य नाम के साथ मिलान करना है। पाइला, पाइला को हम एप्पल स्नेल के नाम से जानते हैं। स्टारफिश एस्टेरियसिस हो गया। आर्थवॉर्म फेरिटिमा पोस्थुमा हो गया बेटा। लोकस्टा ग्रेगेरियस पेस्ट में इंक्लूड किया जाता है। तो इसके अनुसार जब मैच किया बेटा, ए का थर्ड से, बी का सेकंड से और सी जो है उसका फर्स्ट से और डी का फोर्थ से। तो डी का फोर्थ से, डी का फोर्थ से यहां भी नहीं है तो फर्स्ट आंसर नहीं आएगा, यहां भी नहीं है, यहां दिया गया है सी का फर्स्ट से मैच दिया गया है, बी का सेकंड से दिया गया है और ए है उसका थ्री से बेटा। तो आंसर हो गया थर्ड, तो फोर्थ भी नहीं है अपना आंसर। तो आंसर क्या रहेगा, थर्ड आंसर आ गया बेटा इसमें, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 103, जिसके अंदर क्या दिया गया है, which of the following fish not bear clasper in the male. जो मेल है उसके अंदर क्लैस्पर नहीं प्रेजेंट होता। जितनी भी अपनी कार्टिलेज फिश होती हैं जिनको इलेस्मोब्रैंक्स कहते हैं, उनके अंदर जो मेल होता है उसके पास क्या होता है, एक पेनिस की तरह स्ट्रक्चर प्रेजेंट है जो इंसेमिनेशन में हेल्प करता है बेटा सीमेन के, ठीक है। तो ये पेल्विक फिन पर प्रेजेंट है क्लैस्पर, ये देखो ये जो स्ट्रक्चर्स दिखाई दे रही है यहां पर, ठीक है, ये वाली जो स्ट्रक्चर्स हैं ये हो गए क्लैस्पर। ये केवल और केवल जो कार्टिलेज फिश होती है उन्हीं के अंदर होगा, क्यों? क्योंकि उनके अंदर इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है बेटा। लेबियो ये बोनी फिश है बेटा, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होगा, तो ये आंसर है नोट बियर में लिखा है जो नहीं कंटेन कर रहा है बेटा, तो ये पहला ही आंसर हो जाता है इसका। स्कोलेडोन कार्टिलेज फिश है, इसमें प्रेजेंट होगा, ये आंसर नहीं आ सकता, नोट बियर कहा है बेटा। ट्राइगन, ट्राइगन भी कार्टिलेज फिश है, शार्क भी ट्राई क्या है, कार्टिलेज फिश है। तो ये जो ऑप्शन है स्कोलेडोन, ट्राइगन, शार्क, ये कार्टिलेज फिश है, इनके अंदर ये प्रेजेंट होता है बेटा जो क्लैस्पर है। लेकिन नोट बियर का है जिसके मेल में प्रेजेंट नहीं है, वो क्या होगा अपना फर्स्ट आंसर हो गया इसके अकॉर्डिंग। ओके, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 104, जिसमें क्या दिया गया बेटा, in urochordates the notochord is. भाई यूरोकोर्डेट्स जो हैं वो इंक्लूड तो हो रहे कॉर्डेट्स के अंदर ही। सबसे पहले इन्हीं के बारे में हम स्टडी करते हैं। तो ये जो यूरोकोर्डेट्स हैं, ठीक है, उनके अंदर क्या होगा, जो नोटोकोड है बेटा वो शुरुआती समय में प्रेजेंट होता है और वो भी टेल पार्ट के अंदर, ठीक है। बाद में क्या होता है, लार्वा के बाद जब ये अडल्ट स्टेज में आते हैं तो उस समय इनकी टेल पार्ट से जो नोटोकोड है वो लॉस्ट हो जाती है। First replacement replaced by the vertebra column in adult, vertebra column नहीं आएगा बेटा, ये वर्टिब्रा कॉलम के अंदर जो अपने वर्टिब्रेट्स होते हैं उनके अंदर बदल जाती है बेटा ये, ठीक है, नहीं आएगा ये भी। फाउंड इन लार्वा टेल, एकदम करेक्ट है, लार्वा टेल में मिल रहा है। लॉस्ट इन अडल्ट, अडल्ट के अंदर लॉस्ट हो जाता है, तो ये करेक्ट स्टेटमेंट बेटा इसके संदर्भ में। Not found in larva tail, larva tail में तो मिलेगा ही, तो ये भी गलत हो गया। Found in larva from head to tail, नहीं हेड टू टेल नहीं बेटा, केवल टेल पार्ट में। अगर हेड टू टेल कह दिया और परसिस्ट कर रहा है वो, ठीक है, तो वो क्या रहेगा, अपने जो सिफेलोकोर्डेट्स बेटा उनको दिखाता है, ठीक है। तो आंसर हो गया सेकंड बेटा इसका। Next question number 105, which of the following structure is not present, present नहीं है बेटा, ये ध्यान देना है, इन फीमेल कॉकरोच। अब यहां पर क्या दिया है, फर्स्ट जो है बेटा क्या दिया गया है, एनल सरसी। एनल सरसी दोनों के अंदर प्रेजेंट होता है, मेल और फीमेल के अंदर। जो एब्डोमन टेंथ सेगमेंट है एब्डोमन का बेटा ए टेन, उसके ऊपर प्रेजेंट होता है ये, ठीक है। और ये क्या होता है, सेंसरी स्ट्रक्चर की तरह काम करता है। नेक्स्ट काइटिनियस एक्सोस्केलेटन, ये तो जितने भी अपने इंसेक्ट्स हैं उनकी क्या है, पहचान होती है बेटा, ये तो मिलेगा, ठीक है। एनल स्टाइल, एनल स्टाइल जो है बेटा वो केवल और केवल जो मेल कॉकरोच है उसके पास मिलता है, और ये कहां मिलता है, जो अपना ए नाइन सेगमेंट है बेटा उस पर प्रेजेंट होता है, ठीक है। Next compound eye, compound eye दोनों में मिलेंगी, और जो कंपाउंड आईज हैं उनके अंदर एक आई में 2000 ओमेटीडियाज प्रेजेंट होते हैं, ओके। तो यहां पर दिया है केवल, सॉरी, जो फीमेल के अंदर नहीं है, फीमेल के अंदर ये मेल वाला पार्ट नहीं होगा, तो आंसर क्या हो गया अपना, थर्ड बच्चे, ठीक है। जो एनल स्टाइल है वो केवल मेल में मिलता है, फीमेल में नहीं होता है।
Next 106, the chondrocytes of connective tissues are, जो कॉन्ड्रियोसाइट वर्ड है बेटा वो कार्टिलेज के लिए यूज किया जाता है। तो यहां पर देख लीजिए कार्टिलेज किसमें दिया गया है, कार्टिलेजियस सेल्स, तो आंसर तो हो गया थर्ड। फाइबर सिक्रेटिंग सेल्स जो हैं वो फाइब्रोब्लास्ट होती है बेटा, फाइब्रोब्लास्ट जो है वो फाइबर्स का फॉर्मेशन करती है इन सेल्स के अंदर। बोन वाला ओस्टियोसाइट्स जो हैं वो सेल्स आ गई बेटा। सेल ईटिंग की बात करें तो ओस्टियोक्लेस्ट हो गया, तो अपना जो आंसर है वो हो गया थर्ड यहां पर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 107 क्या दिया गया है, एक्टिन फिलामेंट जो है, जिसको हम थिन फिलामेंट के नाम से भी जानते हैं, is made up of किससे बना होता है। तो ये डायग्राम दिखा रखा है बेटा, आप इस डायग्राम के अनुसार देखें कि इस डायग्राम में ये एनसीईआरटी का है, ये डायग्राम तो हमने एक आपको एक्सप्लेन करने के लिए इजीली समझ में आ जाए बेटा, उसके लिए मैंने रखा है इसको। तो ये जो डायग्राम है इसके अंदर क्या है, मेन जो दो चेन है जो ग्रीन कलर की दिख रही है बेटा वो एफ एक्टिन है, उसमें एक ही जो गोला है, एक ये जो सर्कुलर स्ट्रक्चर दिख रही है बेटा, ये अपने ग्लोबुलर एक्टिन जो मोनोमर है, जी एक्टिन जिसको कहते हैं, वो है, उसकी चेन है दो, उनको एफ एक्टिन कह दिया, ठीक है। एफ एक्टिन के चारों ओर दो चेन किसकी, ट्रोपोमायोसिन की आएंगी, ठीक है। ट्रोपोमायोसिन के ऊपर, इसके ऊपर बेटा रेगुलर इंटरवल्स पर जो ट्रोपोनिन है वो जुड़े होते हैं बेटा। एक मसल अगर ले तो उसके अंदर रेगुलर इंटरवल्स पर क्या होगा, जो ट्रोपोनिन है बेटा वो अटैच रहता है। जैसे ये देखिए, इन दोनों के बीच की दूरी और इन दोनों के बीच की दूरी सेम रहेगी बेटा, अगर हमने एक मसल लिया है तो। ओके, तो यहां पर जो अपने कंपोनेंट्स है वो क्या क्या है, ट्रोपोनिन, ट्रोपोमायोसिन और एफ एक्टिन, या सिंपल एक्टिन लिखा मिल जाएगा। तो यहां पर देखते हैं एक्टिन, ट्रोपोनिन, ट्रोपोमायोसिन, आंसर हो गया फर्स्ट। एक्टिन और ट्रोपोनिन अकेले नहीं आ सकते बेटा, ठीक है, क्योंकि ट्रोपोमायोसिन भी रहेगा। मायोसिन, मायोसिन जो है बेटा वो खुद किसके अंदर क्या है, किसका मेन है बेटा, ये है अपना मायोसिन फिलामेंट, जिसको हम थिक फिलामेंट कहते हैं, जो बना होता है मीरोमायोसिन से बेटा, ठीक है। तो ये भी नहीं आ सकता, यहां भी मायोसिन दे दिया तो ये भी नहीं आ सकता, तो अपना जो आंसर है वो हो गया फर्स्ट इसका।
Next 108, protein coated, protein से कवर्ड की बात कर रहे हैं बेटा, protein coated small fat globules absorption occur in, जो छोटी प्रोटीन से आवरणित बेटा वसा की गोलिकाएं हैं उनका अवशोषण किस में होता है, ये पूछा है। ठीक है, तो किस में होता है? लैक्टेल्स के अंदर, जो विलाई के अंदर लैक्टेल्स प्रेजेंट होती है बेटा उनके अंदर केवल और केवल फैट से रिलेटेड जो भी फैट का अब्जॉर्प्शन हो रहा है बेटा वो लैक्टेल के अंदर होता है। बाकी जितने भी कंपोनेंट्स हैं उनका अब्जॉर्प्शन कहां होता है? ब्लड के अंदर रहता है। और ये जो प्रोटीन कोटेड फैट ग्लोब्यूल्स जो है बेटा इनको बोलते क्या है? काइलोमाइक्रोन्स कहते हैं। तो ये तो नहीं आएगा, अब उसने ये तो नहीं पूछा कि वो उसको क्या बोलेंगे, उसने ये कहा है क्वेश्चन में कि वो अब्जॉर्ब कहां होगा उसका बेटा। तो लैक्टेल आंसर तो क्या हो गया? लैक्टेल। आयोटा नहीं आ सकता, ये ब्लड वेसल है। मिसेल्स भी नहीं होगा बेटा, इमल्सिफिकेशन से बनता है, लिपिड जब इमल्सिफाइड होता है उसके बाद बनते हैं मिसेल्स। ठीक है, तो आंसर क्या हो गया? सेकंड इसका। Okay, next 109, a healthy person eat the following diet. भाई ये कुछ खाना खाता है एक हेल्दी पर्सन जिसमें 5 ग्राम क्या रहेगा? शुगर है, 4 ग्राम एल्ब्यूमिन है जो प्रोटीन है बेटा, 10 ग्राम घी है जो लिपिड के अंदर आता है, 2 ग्राम वेजिटेबल ऑयल है, सॉरी वेजिटेबल घी है वो भी किस में आता है? लिपिड में आता है, 5 ग्राम विटामिन है। फिर कहता है how many calories he is likely to get, भाई कितनी कैलोरीज वो इस फूड से प्राप्त करता है। तो सिंपल याद रखिए, ये फिजियोलॉजिकल कैलोरीफिक वैल्यूज जो है उसके बारे में पूछता है बेटा। 1 ग्राम से जो कार्बोहाइड्रेट है उससे 4 किलो कैलोरीज मिलती हैं, और अगर प्रोटीन है 1 ग्राम तो उससे भी 4 किलो कैलोरी मिलती है, और अगर लिपिड है बच्चे उस 1 ग्राम लिपिड से 9 किलो कैलोरीज मिलती हैं। तो यहां पर ये देख लेते हैं कि प्रोटीन कौन सा है, कार्बोहाइड्रेट कौन सा है और लिपिड कौन सा है बेटा। तो ये दोनों लिपिड है, तो लिपिड कितना हो गया बेटा अपने पास अभी 12 ग्राम, तो 12 को 9 से मल्टीप्लाई कर दिया। 5 ग्राम क्या है? शुगर, वो कार्बोहाइड्रेट में आता है तो 5 से ये मल्टीप्लाई कर दिया। और प्रोटीन क्या है? एल्ब्यूमिन 4, तो यहां पर इसको 4 से मल्टीप्लाई कर दिया बेटा, तो ये क्या रहेगा, यहां हो गया 20, 16, 108।
ठीक है, मल्टीप्लाई करते हैं तो बेटा 108 आ गया। जब हमने इसको ऐड किया तो अपना जो आंसर है बेटा वो आ जाएगा। तो ऐड करते हैं तो कितना आंसर आता है, 144 किलो कैलोरीज एनर्जी मिलती है। जो विटामिन्स हैं वो कोई भी एनर्जी हमें नहीं देती है बेटा, ठीक है, वो क्या है, कंस्ट्रक्टिव और प्रोटेक्टिव टाइप का काम करती है हमारी बॉडी के अंदर। तो आंसर क्या हो गया, 144। ठीक है बेटा। Next 110, what would happen if human blood become basic. मैं ये कह रहा है कि ह्यूमन ब्लड अगर बेसिक हो जाए, ठीक है, होता तो बेसिक है, स्लाइटली बेसिक इन नेचर रहता है, अगर बेसिसिटी और थोड़ी बढ़ जाए तो क्या होगा। तो आपने बेटा ये देखा होगा अगर बेसिसिटी थोड़ी इंक्रीज होती है तो उससे जो हीमोग्लोबिन की बाइंडिंग एफिनिटी है बेटा ऑक्सीजन की तरफ, या ये कहते हैं कि ऑक्सीजन जो है वो हीमोग्लोबिन के साथ ज्यादा से ज्यादा जुड़ेगा, ठीक है। तो अपनी जो कर्व है, अगर बात करें ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व की, वो किस तरह शिफ्ट कर जाती है, right side, sorry left side में शिफ्ट कर जाती है। ये नॉर्मल, और जब शिफ्ट इस तरफ किया बेटा तो बाइंडिंग एफिनिटी बढ़ गई, ठीक है। तो बाइंडिंग एफिनिटी किसकी तरफ बढ़ा बेटा, हीमोग्लोबिन का ऑक्सीजन की तरफ इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। तो यहां पर जब अपना क्या हुआ, ब्लड बेसिक हो गया थोड़ा सा, पीएच ज्यादा हो गया, तो क्या होगा, oxygen carrying capacity of haemoglobin increases, increase हो जाता है। अगर यहां पर एसिडिक लिख देता तो डिक्रीज करना पड़ता बेटा, फर्स्ट आंसर होता उस समय, ठीक है। चेंज नो चेंज, चेंज होता है बेटा, क्योंकि जो ऑक्सीजन बाइंडिंग एफिनिटी है हीमोग्लोबिन की तरफ वो पीएच पर डिपेंड करती है। आरबीसी काउंट चेंज, आरबीसी काउंट तो बेटा जब हिली एरिया में जाता है कोई पर्सन प्लेन एरिया का, उस समय चेंज हो जाती है, उसकी आरबीसी का जो काउंट है वो ग्रेजुअली धीरे धीरे इंक्रीज होने लगता है। तो ये आंसर्स नहीं रहेंगे, आंसर हो गया अपना सेकंड बेटा। Next 111, the amount of O2 normally carried by 100 litres, 100 litre की बात कर रहा है बेटा, of pure blood, 100 litre pure blood के अंदर, मतलब जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है 100 लीटर, 100 लीटर जो 100 लीटर्स क्या है, प्योर और ऑक्सीजनेटेड ब्लड जिसको कहते हैं बेटा, उसके अंदर ऑक्सीजन कितना होगा। आपने याद किया होगा कि 100 ml के अंदर 20 ml oxygen present होता है, तो लीटर में कन्वर्ट कर दो बेटा उसको बस, अगर यहां 100 ml लिखा होता तो आंसर फर्स्ट आता, और लीटर है तो बेटा 20 लीटर्स हो गया। अब 20 लीटर्स में से कितना ऑक्सीजन टिश्यू के पास जाएगा, केवल उसका कितना 25%, और वो हो गया बेटा यहां पर 5 लीटर्स। ठीक है, अगर हम 100 ml के अनुसार देखें तो 100 ml O2 blood जो है उसके अंदर 20 ml क्या मिलता है, ऑक्सीजन मिलता है, और उस ऑक्सीजन में से केवल 5 ml, केवल 5 ml जो ऑक्सीजन है वो टिश्यू के पास पहुंचता है बच्चे। ठीक है, तो अपना आंसर हो गया सेकंड, ट्वेंटी, हंड्रेड लीटर लिखा है तो 20 लीटर ऑक्सीजन प्रेजेंट होगा बेटा उसके अंदर। ठीक है, next 112, which of the following represent pulmonary circulation. जो पल्मोनरी ब्लड सर्कुलेशन बेटा उसकी बात की गई है। ये अपना हार्ट है, तो मैं सिंप्लीफाइड करके बना देते हैं बेटा इसको। ये क्या है, left atria, left ventricle, right ventricle, right atrium. यहां पर मैं लंग्स का डायग्राम बनाया। अब ब्लड जो है वो कहां है बेटा, पल्मोनरी वर्ड यूज किया है, लंग्स की वाला सर्किट जो है उसकी बात करते हैं। यहां से ध्यान देना बेटा, यहां ब्लड आया है टिश्यू से और पंप हुआ वेंट्रिकल के पास, और राइट वेंट्रिकल जो बेटा जब इसको पंप करेगा ऑक्सीजनेटेड होने के लिए, तो यहां से ब्लड गया बेटा, कहां से, राइट वेंट्रिकल से लंग्स के पास गया। अब लंग्स से यहां पर एक्सचेंज होगा बेटा गैसेस का, कार्बन डाइऑक्साइड लंग्स के पास जाएगा, ऑक्सीजन ब्लड के अंदर मिक्स होगा। फिर ये ब्लड जो है वो अपने लेफ्ट एट्रियम के पास आ जाएगा बेटा। लेफ्ट एट्रियम इसको लेफ्ट वेंट्रिकल में पंप करेगा और लेफ्ट वेंट्रिकल बेटा उसको टिश्यू के पास भेज देगा। ये टिश्यू हो गया। ठीक है, तो ये सर्कुलेशन हो गया बेटा। नीचे वाला जो सर्कुलेशन है जो टिश्यू की ओर है, ऑर्गन की तरफ है, उसको सिस्टमिक सर्कुलेशन कह दिया। जो अपर हाफ है बेटा, तो अपने को वही जानना है, पल्मोनरी वाला कौन सा है, अपर हाफ वाला, जिसमें राइट वेंट्रिकल से स्टार्ट हुआ। तो राइट वेंट्रिकल कहां है, लंग्स के पास गए, और लंग्स के पास जब ब्लड क्या हो गया, ऑक्सीजनेटेड हो जाता है, तो वो पहुंचता है लेफ्ट ऑरिकल या एट्रियम के पास बेटा। तो आंसर हो गया fourth. Next जो क्वेश्चन नंबर 113 है बेटा, which one of the following blood element is responsible for the production of antibodies? Antibodies के प्रोडक्शन के लिए बेटा आपको सभी को पता है एंटीबॉडीज का प्रोडक्शन बी लिम्फोसाइट्स करते हैं, और बी लिम्फोसाइट्स किसके अंदर बेटा? लिम्फोसाइट्स के अंदर इंक्लूड हो गए। यहां पर दो टाइप के लिम्फोसाइट्स मिलते हैं, B and T lymphocytes. T lymphocyte के भी बहुत सारे टाइप्स हैं बेटा, ठीक है, जिसमें कुछ हेल्प करते हैं बी सेल का, कुछ डायरेक्टली किल कर देते हैं, ठीक है। और बी सेल है उसमें मेमोरी और प्लाज्मा सेल होती है। प्लाज्मा वाली जो बी सेल्स हैं वो एंटीबॉडी का प्रोडक्शन करती है बेटा। ये किसका प्रोडक्शन करती हैं? एंटीबॉडी का प्रोडक्शन करेंगे, ठीक है। तो यहां पर लिम्फोसाइट आंसर आ गया बेटा। थ्रोम्बोसाइट प्लेटलेट्स हो गई, प्लेटलेट्स ब्लड क्लोटिंग में हेल्प करती है बेटा, ये भी नहीं आ सकता। मोनोसाइट्स मैक्रोफाजेस के अंडर आती है बेटा, जो फेगोसिटिक नेचर की होती है बेटा, ठीक है। आरबीसी रेड ब्लड सेल नहीं आएगा क्योंकि ये अपने जो गैसेस है उनके ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करते हैं बेटा। ओके, तो आंसर हो गया सेकंड यहां पर। Next 114, due to insufficient filtration in the Bowman's capsule all are likely to happen except. भाई सभी घटित होंगे, एक कोई ना कोई अपवाद मिलेगा जिनमें इन चार ऑप्शन में से। अगर इनसफिशिएंट फिल्ट्रेशन हुआ बेटा, इसका मतलब क्या हुआ, हमारा ब्लड जो है वो पूरी तरह से फिल्टर नहीं हो पाया, उसमें जो यूरिया है वो नॉर्मल से ज्यादा मिलेगा, और अगर ज्यादा यूरिया रहेगा तो वाटर भी ज्यादा रेजिस्ट करेगा उसके अंदर, ठीक है, जो ऑस्मोलरिटी है ब्लड की उसको मेंटेन रखने के लिए। तो यहां पर क्या होगा, accumulation of fluid in the body बढ़ेगा, करेक्ट है। इंक्रीज इन ब्लड प्रेशर, जब ब्लड के अंदर बेटा यूरिया बढ़ेगा तो वाटर जो रेजिस्टिविटी है वाटर भी ज्यादा होल्ड होगा, ठीक है, फ्लूइड का अमाउंट भी बढ़ेगा पूरी बॉडी का, और जिससे अगर प्रेशर, मेरे को ये बताइए ब्लड का अमाउंट बढ़ गया तो जो वॉल्स हैं आर्टरीज की उन पे प्रेशर भी ज्यादा लगेगा बेटा, तो ये भी करेक्ट है। Increase in blood urea level, urea level भी बढ़ गया बेटा, ठीक है। Loss of glucose through urine, नहीं बेटा यहां पर लॉस ऑफ ग्लूकोज का रिलेशन नहीं रहता है, तो एक्सेप्ट पूछा है, फोर्थ आंसर आ गया यहां पर, क्योंकि ग्लूकोज जो है वो यूरिया के अंदर कब जाता है, जब इंसान को डायबिटीज हो जाता है बेटा, डायबिटीज मेलाइटस को इंडिकेट करता ही है, ठीक है। तो आंसर हो गया अपना fourth. Next 115, find the incorrect statement. Incorrect देखना बेटा, regarding the mechanism of urine formation in man. Man के अंदर यूरिन का फॉर्मेशन हो रहा है, उसके संदर्भ में गलत कौन सा है, ठीक है। First, the glomerular filtration rate, GFR कह रहा है बेटा, ये ये क्या है, GFR, is about 125 ml per minute, एकदम करेक्ट है। ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा जो आपको याद रखना है, करेक्ट स्टेटमेंट है। कई बार डायरेक्टली पूछ लिया जाता है जीएफआर कितना होता है नॉर्मली, 125 ml पर मिनट बेटा, ठीक है। Counter current mechanism contributes in diluting the urine, बेटा डाइल्यूट नहीं करता है, कंसंट्रेट करने का काम करता है। यूरिन को क्या करता है, कंसंट्रेट करने का काम करता है जो काउंटर करंट मैकेनिज्म है। Aldosterone induce greater reabsorption of sodium, हाँ करेक्ट है। जो अपना नेफ्रॉन है उसका जो लास्ट पार्ट होता है उसके अंदर रीअब्जॉर्प्शन जो सोडियम का है वो बढ़ा दिया जाता है, किसके द्वारा बेटा, एल्डोस्टेरोन के द्वारा। एल्डोस्टेरोन का जो प्रोडक्शन है वो अपना जो एड्रेनल कॉर्टेक्स है उसके अंदर भी जो बाहर वाली लेयर है बेटा उसमें तीन लेयर होती है, क्या क्या, जोना ग्लोमेरुलोसा, फेसिकुलेटा, रेटिकुलरिस। जो ग्लोमेरुलोसा है बेटा वो उसको रिलीज करती है एल्डोस्टेरोन को। The filtrate, the filtrate is isotonic to blood plasma in PCT. क्यों कि फिल्ट्रेट जो है बेटा वो आइसोटोनिक है ब्लड प्लाज्मा, ब्लड प्लाज्मा का जो अगर ऑस्मोलरिटी देखते हैं बेटा तो वो लगभग 300 मिली ओस्मो पर लीटर होता है बेटा। तो और जो अपना पीसीटी पार्ट है उसमें भी फिल्ट्रेट जो होता है उसकी ऑस्मोलरिटी भी 300 मिली ओस्मो पर लीटर ही रहती है। ये भी करेक्ट हो गया। तो यहां देखा है भाई गलत कौन सा है, इनकरेक्ट, इनकरेक्ट है सेकंड बेटा, तो आंसर हो गया सेकंड यहां पर अपना। ओके, नेक्स्ट जो है question number 116, the coxal bone consist of. Coxal bone बेटा जो अपना पेल्विक गिर्डल है, ठीक है, उसके अंदर प्रेजेंट होता है। तो यहां डायग्रामेटिकली देखें, ये वाली कॉक्सल बोन है, हाफ पार्ट दिखाया गया है। अब इस कॉक्सल बोन के अंदर ये देखो हमने एरो इसके अंदर लगाया गया एनसीईआरटी का डायग्राम है बेटा ये। तो इस कॉक्सल बोन में क्या है, सबसे ऊपर इलियम, फिर ये वाली प्यूबिस बोन है बेटा, और जो नीचे की ओर दिख रहा है बेटा वो इस्चियम। इलियम में ध्यान रखना I L I U M bone है, अगर ई कर दिया तो वो हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन का पार्ट हो जाता है। तो यहां देखें इलियम इस्चियम प्यूबिस, ये इलियम वाला नहीं आ सकता, ये भी नहीं आएगा, ये भी नहीं रहेगा, क्यों, क्लेविकल ये कॉलर बोन होगी बेटा, ठीक है। स्कैफुला ये पीछे वाली बोन हो जाती है, हाइड गले के अंदर प्रेजेंट होती है, ये भी नहीं आएगा। मैक्सिला और मैंडिबल, मैक्स जो मैक्सिला ऊपर वाली, मैंडिबल ये नीचे वाली, जो बोन है ये तो। वोमर, वोमर भी फेशियल बोन के अंदर अंदर की ओर प्रेजेंट है बेटा हमारे, ये भी नहीं आ सकती। और ये वाला जो पार्ट है ये स्मॉल इंटेस्टाइन का पार्ट आ गया, इस वजह से नहीं आया बेटा। तो आंसर हो गया अपना third. Next, 117 match the column first and second. अब यहां पर क्या है, बोन्स और उनके नंबर्स दिए गए हैं बेटा कि कितनी बोन्स हमारी बॉडी के अंदर। वो फोर्स रिब्स जिनको वर्टिब्रोकॉन्ड्रल रिब्स कहते हैं बेटा, ठीक है, ये डायरेक्टली स्टर्नम से नहीं जुड़ी होती हैं, ठीक है, जो लास्ट ट्रू रिब है उसके साथ ये कार्टिलेज ज्वाइंट के द्वारा अटैच हो जाती है। तो इनका जो नंबर है बेटा वो सिक्स होता है। कौन कौन सी होती हैं? एट्थ, नाइन्थ एंड टेंथ, और जो इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ है बेटा वो फ्लोटिंग रिब्स के अंदर हम इंक्लूड करते हैं। क्लेविकल बोन जिसको कोलर बोन कहते हैं बेटा, ये वाली बोन आ गई, ठीक है, ये पेक्टोरल गिर्डल के अंदर इंक्लूड किया जाता है बेटा। और ये कितनी है, एक लेफ्ट साइड में तो दूसरी राइट साइड में, दो दो हो गई ना, तो इनका नंबर क्या हुआ, two. Sternum, chest bone, sternum क्या है, एक है। क्रेनियम, ये वाली बोन आ गई बेटा, ये क्रेनियम बोन्स हो गई, और इनका नंबर जो है वो आठ होता है। तो इसके अनुसार जब हम देखते हैं बेटा तो क्या होगा, ए का फोर्थ, ए का फोर्थ, बी का फर्स्ट, बी का फर्स्ट, सी का थर्ड, सी में थर्ड, और डी जो है उसका सेकंड बच्चे। तो आंसर हो गया अपना थर्ड। ए का फोर दिया है, बी का फर्स्ट, सी में थर्ड आ गया, और डी जो है उसका सेकंड रहेगा बच्चा, ठीक है। तो आंसर हो गया अपना थर्ड। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, question number 118, which of the following pair is mismatch. कौन सा गलत मिला हुआ बेटा, मिसमैच कौन सा पेयर है यहां पर वो जानना है। सेरिब्रम, मेमोरी, मोस्टली जो फंक्शन है, वेल डेवलप पार्ट है हमारे ब्रेन का, वो सेरिब्रम ही बेटा मेमोराइज करने का काम करता है, एकदम करेक्ट है। मिसमैच देखना अपने को। सेरिबेलम इक्विलिब्रियम में हेल्प करता है, ठीक है। अगर कोई व्यक्ति ड्रिंक कर लेता है बेटा तो वो बॉडी बैलेंस को नहीं बना पाता है, तो उस कंडीशन को हम एटेक्सिया कंडीशन कहते हैं, ठीक है। ऑलफैक्ट्री, ऑलफैक्ट्री का मतलब क्या बेटा, स्मेल से रिलेटेड लोब, तो स्मेल वाला करेक्ट है। मैंडिबल टेम्परेचर, टेम्परेचर के लिए बेटा हाइपोथैलेमस होता है, ठीक है। वॉमिटिंग और रेस्पिरेटरी सेंटर मेडुला की तरह काम करता है बेटा, तो ये अपना इनकरेक्ट हो गया, तो आंसर हो गया फोर्थ यहां पर बच्चे। 119 ए थिन वेस्कुलर, वेस्कुलर का मतलब क्या है, ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होंगी जिस मेम्ब्रेन में। अब ब्रेन की जो कवरिंग है उसको मेनिंजेस कहते हैं बेटा, उसमें तीन लेयर होती हैं। अब तीन लेयर कौन कौन सी हैं, ये देखो मेनिंजेस कहते हैं तीन, ड्यूरामेटर, एरेक्नोइड, पायामेटर। जो पायामेटर है बेटा वो ब्रेन के पास होगा और उसके अंदर ही क्या रहती हैं, ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होती हैं। तो यहां पर भी वही पता है, वेस्कुलराइज मेम्ब्रेन जिसके अंदर जो ब्लड वेसल्स हैं वो प्रेजेंट हो बेटा, ठीक है। तो यहां पर आंसर क्या हो गया अपना, पायामीटर, ठीक है, डन, समझ में आ गया बेटा। तो अपना जो आंसर है इसका 119 का second. Next 120, on which layer और membrane the organ of Corti is present. Organ of Corti hearing organ है बेटा, ये स्केला मीडिया के अंदर प्रेजेंट है, और जो कौन सी लेयर बेटा, बेसिलर जो मेम्ब्रेन है उसके ऊपर प्रेजेंट होता है। तो यहां देखिए ये जो मेम्ब्रेन है ये बेसिलर है, इसके ऊपर क्या है, ऑर्गन ऑफ कोर्टी, और ऑर्गन ऑफ कोर्टी के ऊपर जो मेम्ब्रेन है बेटा, जो फोल्डिंग से बनी हुई है, तो वो क्या है, टेक्टोरियल मेम्ब्रेन। किसके अंदर ये ऑर्गन, स्केला मीडिया के अंदर बेटा। और स्केला मीडिया में जो फ्लूइड भरा होता है वो होता है एंडोलिम्फ, बाकी इसके अंदर पेरिलिम्फ, इसमें रहेगा एंडोलिम्फ, और इसमें भी क्या रहेगा बेटा, पेरिलिम्फ, ठीक है। तो स्केला वेस्टिबुली और स्केला टिम्पेनी में पेरिलिम्फ भरा होता है, ठीक है, और मीडिया के अंदर एंडोलिम्फ भरा होता है बेटा। तो ये मेम्ब्रेन्स होगी। जो स्केला वेस्टिबुली है और स्केला मीडिया, उसको सेपरेट करने वाली जो लेयर है बेटा उसको रिजनर्स मेम्ब्रेन कहते हैं। तो यहां अपना जो क्वेश्चन था बेटा वो था organ of Corti, hearing organ किस पे प्रेजेंट बेटा, वो किस पे रहेगा, बेसिलर मेम्ब्रेन भी है। तो अपना आंसर क्या आ गया, basilar membrane. Okay, next जो टिम्पेनिक मेम्ब्रेन है, ईयर ड्रम को कहते हैं बेटा, वो इसलिए, तो ये आंसर्स नहीं रहेंगे, आंसर हो गया अपना first. Next 121, which of the following pair is correct, कौन सा पेयर सही है बेटा, करेक्टली मैच कौन सा शो कर रहा है बेटा। रोड्स कलर विजन नहीं बेटा, कौन जो होती हैं वो कलर विजन के लिए होती हैं, ठीक है, तो ये इनकरेक्ट हो गया। कॉन्स रोडोप्सिन, कॉन्स के अंदर रोडोप्सिन पिगमेंट नहीं बेटा, रोडोप्सिन तो रोड्स के अंदर प्रेजेंट होता है, जो आइडोप्सिन होता है बेटा वो प्रेजेंट होता है कॉन्स के अंदर, ये भी इनकरेक्ट हो गया। फोटो रिसेप्टर सेल, प्रकाश ग्राही जो कोशिकाएं बेटा उनकी बात कर रहे हैं, तो रोड और कोन्स जो होती हैं दोनों ही क्या है, फोटो रिसेप्टर सेल्स होती हैं बेटा, करेक्ट। स्क्लेरा, स्क्लेरा जो है बेटा क्या कर रहा है, फोटो सेंसिटिव लेयर, नहीं बेटा फोटो सेंसिटिव जो लेयर है वो रेटिना है, ठीक है, स्क्लेरा तो आउटरमोस्ट लेयर ऑफ आई रहता है, ओके, ये नहीं रहेगा, ये भी इनकरेक्ट हो गया, तो आंसर हो गया अपना third. Next 122, the under secretion of adrenal cortex hormone causes. भाई अंडर सिक्रीशन मतलब डेफिशिएंसी होगी एड्रेनल कॉर्टेक्स के हार्मोन की, मेनली मिलेनोकॉर्टिकॉइड और ग्लूकोकॉर्टिकॉइड की अगर बात करें, अगर वो कम सिक्रीट होते हैं बेटा तो क्या होता है, एडिसन्स जो डिजीज है वो कॉज हो जाता है। डायबिटीज इंसिपिडस नहीं आ सकता, एडीएच की कमी से आता है बेटा। स्टर्लिटी जो है वो डिफरेंट टाइप के जो फैक्टर्स हैं वो इंक्लूड करते हैं, ठीक है, जैसे विटामिन ई जो है उसकी कमी से स्टर्लिटी आ जाती है। ये एडीएच वाला आ गया बेटा, एंटी डायूरेटिक हार्मोन जो था उसकी कमी के कारण बेटा, ठीक है। ड्वार्फनिज्म जो है बेटा वो ग्रोथ हार्मोन की कमी से, ये जो आता है बेटा स्टर्लिटी मेनली जो काज होती है मेल्स के अंदर अगर देखें तो विटामिन ई जो है उसकी कमी के कारण आता है। तो अपना जो आंसर है बेटा यहां पर वो आ गया सेकंड। ओके, नेक्स्ट 123, match the column first with column second. Adenohypophysis, जो एडिनोहाइपोफाइसिस वर्ड जो है बेटा वो एंटीरियर पिट्यूटरी के लिए यूज करते हैं, तो यहां पर एंटीरियर पिट्यूटरी का कौन सा हार्मोन दिया गया है बेटा? सोमेटोट्रोपिन, जिसको ग्रोथ हार्मोन कहते हैं। एड्रेनल मेडुला, तो एड्रेनल मेडुला जो है बेटा वो कैटाकोलामाइंस रिलीज करता है, एपिनेफ्रिन, नॉन एपिनेफ्रिन, डोपामिन, इनका प्रोडक्शन करता है। तो फर्स्ट से मैच हो गया। थायराइड जो है बेटा वो क्या रिलीज करता है? थायरोक्सिन हार्मोन और कैल्सिटोनिन जो है बेटा उसका प्रोडक्शन करता है। जो फॉलिकुलर सेल है वो तो प्रोड्यूस करते हैं थायरोक्सिन का, और पैराफॉलिकुलर सेल्स जो होती है बेटा वो कैल्सिटोनिन का प्रोडक्शन करती है। पीनियल ग्लैंड मेलाटोनिन और सीरोटोनिन का प्रोडक्शन करता है। तो ए का सेकंड, ए का सेकंड, बी का फर्स्ट, सी का फोर्थ, डी का थर्ड बेटा। थर्ड ऑप्शन में दिया गया जो डी है उसका थर्ड है, सी का फोर्थ है, बी का, बी जो है बेटा उसका फर्स्ट और ए, ए का सेकंड दिया गया है। तो आंसर हो गया अपना थर्ड बच्चे। Next 124, mature mammalian sperm are stored in, ये कह रहा है कि मैच्योर जब हो चुका था मैमेलियन स्पर्म वो स्टोर कहां हो रहा है? Store in prior to the release during ejaculation, ejaculation से पहले वो स्टोर कहां रहता है बेटा, ठीक है, उसकी बात की गई है। तो यहां पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, seminiferous tubule, scrotum, vas deferens, epididymis. जो स्टोरेज का काम है बेटा, ठीक है, वो कहां रहता है? मेनली अपने एपिडिडाइमिस के जो मैच्योरिटी है, जो स्विमिंग पावर, जो मोटिलिटी पावर है बेटा, वो एपिडिडाइमिस में मिलती है। हाँ बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 125, जिसमें क्या दिया गया है कि इन एन ऑर्गेनिज्म 2n, जो एक डिप्लॉइड सेल है उसके अंदर जो क्रोमोसोम्स का नंबर है वो है 12, the number of chromosome in a spermatid, जो स्पर्मेटिड है बेटा वो हैप्लॉइड सेल होता है, एन नंबर सेल है, वुड बी, तो हैप्लॉइड है तो अगर 2n के अंदर 12 क्रोमोसोम है तो एन में क्या हो जाएगा बेटा, हाफ हो जाएगा, 6 क्रोमोसोम्स मिलेंगे। And the first polar body produce, जो फर्स्ट पोलर बॉडी का प्रोडक्शन होगा वुड बी, उसके अंदर भी कितना रहेगा क्रोमोसोम्स का नंबर बेटा। तो फर्स्ट पोलर बॉडी कब बनती है, जब मियोसिस फर्स्ट कंप्लीट हो जाता है बेटा, और मियोसिस फर्स्ट जो है उसको हम रिडक्शनल जो डिवीजन है उसके नाम से जानते हैं। इसमें क्रोमोसोम्स का नंबर जो बेटा वो हाफ हो जाता है। तो जो फर्स्ट पोलर बॉडी है बेटा उसके अंदर भी जो क्रोमोसोम्स का नंबर है वो क्या हो जाएगा, ट्वेल्व बाई टू, सिक्स। तो दोनों का जो आंसर रहेगा बेटा अपना क्या रहेगा, सिक्स एंड सिक्स। यहां भी सिक्स आएगा, यहां भी सिक्स बेटा, तो आंसर क्या रहेगा, थर्ड हो गया। Next question number 126, hormone secreted by human placenta are. Human placenta जो है उससे कौन कौन से हार्मोन्स का प्रोडक्शन होता है, ठीक है, यहां देखते हैं। एचसीजी प्रोडक्शन होगा बेटा, एचपीएल का भी प्रोडक्शन होगा, रिलैक्सिन का भी होता है, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन का भी होता है। रिलैक्सिन का प्रोडक्शन ज्यादा कब रहेगा, जब डिलीवरी कंडीशन आती है बेटा, ऑक्सीटोसिन और जो रिलैक्सिन है उसका प्रोडक्शन ज्यादा हो जाता है उस समय तक, ठीक है। तो क्या रहेगा, A B C and D सभी आएंगे। रिलैक्सिन जो है इसके अलावा बेटा जो ओवरी है, ठीक है, वो भी प्रोड्यूस करती है। तो ये जो हार्मोन है जैसे एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन, ये भी ओवरी के अंदर प्रोडक्शन होता है। तो ऐसा नहीं हो सकता कि जो ओवरी प्रोड्यूस कर रही है बेटा वो हार्मोन्स प्लेसेंटा प्रोड्यूस नहीं करेगा, प्लेसेंटा भी उनका प्रोडक्शन करता है यहां पर। तो यहां पर अपने आंसर क्या होगा, A B C and D, जो चारों हार्मोन्स मतलब चार ए बी सी डी में जो दिए हैं हार्मोन्स तो फाइव है बेटा, वो सभी किससे प्रोडक्शन होते हैं, जो ह्यूमन फीमेल की प्लेसेंटा बेटा उससे उनका प्रोडक्शन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 127, 127 में क्या दिया गया है, the diaphragm, cervical cap, जो वैलेट are, जो ये जो है बेटा ये वैलेट जो है, डायफ्राम है, सर्वाइकल कैप है, कॉन्डोम्स आ गए, वो बैरियर जो मेथड है बेटा उनको कहा जाता है। तो आंसर तो आ गया बैरियर मेथड। केमिकल मेथड, जो भी पिल्स इंटेक की जाती है बेटा, ओरल पिल्स जो भी हैं, ठीक है, माला डी, माला एम, सहेली, जो सब है बेटा, वो सभी किसमें, केमिकल मेथड में आ जाती हैं। IUD, intrauterine devices, Lippes loop, copper T, Multiload 370, LNG 20, ये सब कहां आ गए बेटा, आईयूडीज के, इंट्रायूट्राइन डिवाइसेस के अंदर आ जाते हैं बेटा। इंप्लांट के अंदर जैसे नोर प्लांट आ गया, ठीक है। तो ये इनके एग्जांपल्स हो गए। यहां पर क्या पूछा बेटा कि ये जो दिए गए हैं वो किसके अंदर इंक्लूड हो रहे हैं बेटा, वो आते हैं बैरियर मेथड के अंदर। Okay, question number 128, MTP is considered safe up to how many weeks of pregnancy? जो मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी बेटा, वो अगर उसकी बात करते हैं कि सेफ कब तक रहेगा बेटा, वो वो सेफ रहता है केवल जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर है उस समय तक, it means 12 weeks तक वो क्या रहता है बेटा, सेफ माना जाता है। उसके बाद उसको सेफ नहीं मानते क्योंकि उसके अंदर जो मदर है बेटा उसके इंपैक्ट होने के, उसके डेथ होने के जो चांसेस हैं वो थोड़े बढ़ जाते हैं कई बार, उसको सेफ नहीं माना जाता इस वजह से। तो सेफ अप टू कब रहेगा, 12 वीक्स, ठीक है। तो आंसर क्या हो गया अपना, fourth. Next 129, match the column first with second. भाई फर्स्ट कॉलम को सेकंड से मैच करना है। पीसी कल्चर, जो पीसी कल्चर, पीसी वर्ड है बेटा वो मछली के लिए यूज करते हैं। कल्चर मतलब उसकी रेयरिंग और कल्चरिंग करना बेटा, प्रोडक्शन करना उसका, ठीक है। तो पीसी कल्चर किससे मैच होगा बेटा, रेयरिंग ऑफ फिशेस, मछली पालन से रिलेट हो गया, मछलियों के पालने और रख रखाव से बेटा। एपी, एपी वर्ड यूज करते हैं हनी बी के लिए बेटा, तो वो आ गया bee culture. Green revolution crop production के लिए यूज करते हैं, ठीक है। एम एस स्वामीनाथन है बेटा इसके इंडियन फादर जो है अपने, तो जो ग्रीन रिवॉल्यूशन है वो आ गया क्रॉप प्रोडक्शन से। पोल्ट्री फार्मिंग, मुर्गी पालन जिसको कह देते हैं, वो बर्ड्स का रेयरिंग और कल्चरिंग किया जाता है बेटा, ठीक है। तो यह मैच जब कॉलम किया तो हमें आंसर क्या मिला बेटा, फर्स्ट का थर्ड, फर्स्ट का थर्ड, तो ये और ये नहीं आ सकता, ये दोनों आ सकते हैं। बी जो है उसका दिया है फर्स्ट, बी का फर्स्ट केवल यही है, तो ये भी इनकरेक्ट हो गया। सी का सेकंड और डी जो है उसका फोर्थ बेटा, तो आंसर हो गया फर्स्ट अपना। नेक्स्ट 129 के बाद आएगा 130, in which one of the following option is correct with their particular type of immunity. भाई कौन सा ऐसा मैच है जो करेक्टली डिपिक्ट कर रहा है पर्टिकुलर टाइप की इम्यूनिटी को बेटा।
न्यूट्रोफिल्स एंड मोनोसाइट्स, ये दोनों सेल्स होती हैं बेटा, डब्ल्यूबीसी के अंदर आती हैं और फैगोसिटिक नेचर की होती है बेटा। अब फैगोसिटिक नेचर की हैं तो वो सेलुलर बैरियर की तरह काम करती हैं, तो एकदम करेक्टली मैच है यहां, तो करेक्ट तो यही है। Next, anti tetanus and anti snake bite injections. बेटा एंटी टेटनस और एंटी स्नेक बाइट इंजेक्शंस के अंदर पहले से प्रिपेयर्ड एंटीबॉडीज प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। तो पहले से प्रिपेयर्ड एंटीबॉडी अगर हम इंजेक्ट करेंगे तो वो एंटीबॉडी हमारी बॉडी के अंदर तो नहीं बनी, ठीक है, बाहर से हमने इंटेक किया तो वो कहलाता है किस तरह की इम्यूनिटी प्रोवाइड करेगा बेटा, पैसिव टाइप की इम्यूनिटी। अगर बॉडी बना रही है बेटा इम्यूनिटी, ठीक है, या एंटीबॉडीज जो हैं, अगर सिंपल बात करें एंटीबॉडीज का डेवलपमेंट अगर हमारी वो खुद की बॉडी कर रही है तो वो कहलाता है एक्टिव इम्यूनिटी बेटा, ठीक है। जैसे वैक्सीनेशन करवाते हैं कोरोना का, तो उसमें हमारा खुद का शरीर बेटा उस पैथोजन के अगेंस्ट में क्या बनाता है, एंटीबॉडीज बनाता है, तो वो कहलाता है हमारा एक्टिव इम्यूनिटी। तो यहां ये आना चाहिए पैसिव में, यहां एक्टिव दिया है बेटा, तो यहां क्या आएगा, पैसिव आना था, तो ये इनकरेक्ट हो गया। सलाइवा एंड टीयर, ये सिक्रीशन है बेटा, ठीक है, इनके अंदर लाइसोएंजाइम प्रेजेंट होता है, ये फिजियोलॉजिकल जो बैरियर है उसकी तरह काम करता है। यहां क्या लिखा है, फिजिकल, फिजिकल में नहीं आ सकता बेटा। जो म्यूकल स्किन है बेटा ये, ठीक है, म्यूकस कोटिंग स्किन हो गई, वो आती है इसके अंदर बेटा। एक्सटर्नल जो कवरिंग्स है हमारी, इंटरनल जो लेयरिंग है, वो सब आ जाती है फिजिकल के अंदर। फोर्थ में म्यूकस कोटिंग एपिथेलियम, नहीं, ये जो है ये फिजिकल का हो गया, और एचसीएल जो है बेटा वो फिजियोलॉजिकल का हो गया, तो ये भी इनकरेक्ट हो गया। तो करेक्ट जो आंसर बेटा वो हो गया फर्स्ट इसका। Next 131, fitness is based on, बेटा ये एनसीईआरटी की लाइन से उठा गया है, fitness is based on inherited characters, जो कैरेक्टर्स इनहेरिट हो रहे हैं बेटा उन्हीं से फिटनेस ज्यादा आ रही है, तो वो क्या कहलाता है बेटा, fitness is based on inherited characters. Okay, natural selection, nature ने सेलेक्ट किया बेटा। एडेप्टेशन, उस एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग वो ऑर्गेनिज्म अपने आप को एडेप्ट कर रहा है, फिट कर रहा है उसके अंदर बेटा, ठीक है। नॉन इनहेरिटेड बेटा वो कैरेक्टर जो एक ऑर्गेनिज्म ने अपने टाइम में जब वो ग्रो कर रहा था, लिविंग था, उस समय उसके अंदर जो चेंजेस हुए और वो नेक्स्ट जनरेशन में नहीं जाते हैं, उन्हें कहते हैं नॉन इनहेरिटेड कैरेक्टर्स बेटा। तो आंसर जो रहेगा बेटा यहां पर 131 का वो फर्स्ट रहेगा। Next 132, the evolution in which more than one adaptive radiation, क्या कह रहा है, more than one adaptive radiation occur in an isolated geographical area. अलग अलग एरिया के अंदर जो इवोल्यूशन है एडेप्टिव रेडिएशन वाला वो चल रहा है बेटा, अलग अलग है और एक से ज्यादा चल रहे हैं, ठीक है। तो अलग अलग जगह पर, ये सिंपल कह दो कि ये एक एरिया है जियोग्राफिकल, इसमें एक जगह पर ये दो है अलग अलग, क्या चल रहा है, यहां भी एडेप्टिव रेडिएशन हो रहा है और यहां भी क्या हो रहा है, एडेप्टिव रेडिएशन। जैसे ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स और प्लेसेंटल मैमल्स जो थे बेटा, उनके अंदर जो रेडिएशन चला, एडेप्टिव रेडिएशन जो प्रोसेस चल रही थी बेटा, उसमें जो डेवलपमेंट हुआ उनके अंदर, वो किस तरह का है बेटा, क्या दिखाता है, कन्वर्जेंट इवोल्यूशन को दिखाता है, ठीक है। डाइवर्जेंट को नहीं दिखाता बेटा। अगर केवल एक ग्रुप लेते हैं हम, ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स ही लेते हैं केवल, तो वो किसको दिखा रहा है बेटा, डाइवर्जेंट इवोल्यूशन को, ठीक है। डाइवर्जेंट इवोल्यूशन में क्या होता है बेटा, जितने भी हम होमोलोगस ऑर्गन्स होते हैं बेटा, वो सब डाइवर्जेंट इवोल्यूशन मिले, और जो एनालोगस ऑर्गन्स के वजह से जो इवोल्यूशन होता है बेटा, वो होता है कन्वर्जेंट इवोल्यूशन में इवोल्व करते हैं बेटा। पैरेलल का मतलब एक साथ चलना बेटा, भाई दो अलग अलग जियोग्राफिकल एरिया है, उनमें एक साथ है क्या चल रहा है, इवोल्यूशन चल रहा है। जैसे हॉर्स कार ह्यूमन बींग्स का इवोल्यूशन हुआ, ठीक है, तो ये नहीं आ सकता, आंसर तो सेकंड है। को इवोल्यूशन, को का मतलब साथ साथ चलना बेटा, अगर एक में इवोल्यूशन नहीं हुआ तो दूसरे में नहीं होगा, दोनों में एक साथ इवोल्यूशन होगा। जितने भी म्यूचुअलिज्म के एग्जांपल्स हैं वो सभी को इवोल्यूशन को शो करते हैं, तो ये भी नहीं आ सकता यहां पर। तो आंसर जो है अपना क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हो गया सेकंड। हाँ बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्वेश्चन नंबर 133 क्या कहता है जी, the chains of antibody are held together by, जो चेन्स है बेटा ये हैवी लाइट, ठीक है, ये आपस में कैसे जुड़ी हुई है बेटा, तो यहां देखिए ये डाइसल्फाइड बॉन्ड है, ये भी डाइसल्फाइड है, ये भी डाइसल्फाइड बॉन्ड से जुड़ी होती है बेटा, किससे, डाइसल्फाइड बॉन्ड से अटैच होती है। तो डायरेक्टली आंसर आ गया डाइसल्फाइड बॉन्ड बेटा, third answer. Next question number 134, metastasis is, metastasis का मतलब क्या होता है बेटा, जो सेल्स होती हैं ट्यूमर इंड्यूसिंग, वो मैच्योर जैसे ट्यूमर हुआ वो सेल सेट ऑफ हुई और ब्लड स्ट्रीम के थ्रू या जो अपना लिम्फ है उसके थ्रू दूसरे पार्ट में जाती है और वहां पर नया कैंसर का डेवलपमेंट कर देती है, उस कंडीशन को हम मेटास्टेसिस कहते हैं बेटा। तो यहां देखते हैं नॉर्मल कंडीशन ऑफ बॉडी नहीं आएगा, change of larva into into adult, ये मेटामॉर्फोसिस होता है बेटा, ये भी नहीं आएगा। Generation of new tumour in a different site of body, correct, नया ट्यूमर का जनरेशन हो जाएगा बेटा। Abnormal growth of body muscles, नहीं बेटा ये भी नहीं आएगा, क्योंकि ये जो है हाइपरट्रोफी ऑफ मसल्स ग्रोथ को हम इंक्लूड करते हैं। तो आंसर अपना जो है बेटा इसके क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या हो गया, थर्ड हो जाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 135, Mark the label ABC respectively. भाई एबीसी जो है उनको नामांकित करना है एकदम करेक्टली, ठीक है। तो यहां पर क्या है बेटा, ए जो है वो ब्रैंकियोसोरस को दिखाता है, किसको दिखा रहा है? ब्रैंकियोसोरस। जो बी है वो ट्राइनोसोरस को दिखाता है, ठीक है। और जो सी है वो ट्राइसेराटॉप्स को दिखा रहा है बेटा, इनको ट्राइसेराटॉप्स। ये एनसीईआरटी का डायग्राम है बेटा। तो अब अपनी जो लेबलिंग है उसके अनुसार जो आंसर आता है वो हो गया थर्ड। ब्रैंकियोसोरस ए में, बी में आएगा ट्राइनोसोरस, और सी जो है वो ट्राइसेराटॉप्स हो गया बेटा। यहां पर जो एक क्वेश्चन दूसरा जो बनता है बेटा एनसीईआरटी के अनुसार वो रहता है जो अपने ट्राइनोसोरस है बेटा, वो ट्राइनोसोरस रेक्स जो है वो सबसे बड़े क्या होते हैं, यहां पर दिखाया गया है डायनासोर्स होते हैं जिनकी जो हाइट है बेटा वो 20 फीट्स मानी गई है वहां पर, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन नंबर 136 से स्टार्ट करेंगे बेटा, वो अपना सेक्शन बी जो है वो स्टार्ट हो जाता है, जिसमें से 15 क्वेश्चन दिए गए, केवल 10 क्वेश्चंस करने हैं, कोई भी 10 आप कर सकते हो इसमें, ठीक है। अगर आपने 10 से ज्यादा किए तो फर्स्ट 10 ही इंक्लूड किए जाते हैं ज्यादातर, ठीक है, ये ध्यान रखना। तो 136 में क्या दिया गया बेटा, if a genetic disorder, एक जेनेटिक डिसऑर्डर है, is transferred from a phenotypically normal but carrier female. क्या बोला, फीमेल जो है वो है कैरियर। अब कैरियर है, कैरियर केवल और केवल जो रिसेसिव डिसऑर्डर्स होते हैं बेटा या रिसेसिव टाइप के जो कैरेक्टर्स हैं वही शो कर रही हैं, ठीक है। तो यहां पर जो डोमिनेंट वाले हैं वो पहले ही इनकरेक्ट हो गए बेटा। फिर क्या कह रहा है, to only only some of the male progeny, केवल मेल प्रोजेनी के पास ही भेज रहा बेटा। तो याद रखना अगर ऑटोसोमल हो गया बेटा तो इस फीमेल से जो भी कैरेक्टर था, जो डिसऑर्डर का जो भी जीन था, वो मेल और फीमेल दोनों के पास इक्वली पहुंचता है। अगर ये सेक्स लिंक्ड है, जैसे हम कलर ब्लाइंडनेस वाला ले लेते हैं तो ये कैरियर होगा बेटा। दूसरा मेल लिया हमने, मान लीजिए मेल नॉर्मल था और इसके जो बच्चे होंगे बेटा, जो ऑफस्प्रिंग्स होंगे इनके, इस कपल के बेटा, ऐसे female female male and male, तो इसके पास बेटा यहां पर एक्स सी एक्स और यही एक्स फीमेल से अगर जाता है मेल के पास X C Y, Y male से आ गया बेटा, X and Y, X female से, और यहां पर जो सेकंड एक्स है बेटा वो मेल से आता है। अब मेरे को बताओ एक्स सी वाई जब आ गया तो ये क्या है, कलर ब्लाइंडनेस को शो कर रहा है। एक एक्स था वो भी इफेक्टेड आ गया बेटा उस जीन के लिए, ठीक है। तो ये क्या है, केवल जब सेक्स लिंक्ड हम रिसेसिव लेते हैं कैरियर फीमेल, उस समय जो मेल चाइल्ड है वही अफेक्टेड मिलते हैं बेटा। वो भी जरूर नहीं सभी मिले, कुछ मिलेंगे कैरियर है तो 50% ही मिलते हैं बेटा यहां पर प्रोबेबिलिटी के अनुसार। तो आंसर जो अपना हो गया फोर, सेक्स लिंक्ड रिसेसिव जो डिजीज है उसको दिखाता है बेटा ये। तो आंसर हो गया fourth. Next question number 137, a person having genotype IAIB would show the blood group as AB, this is because of codominance. क्योंकि बेटा IA और IB दोनों अपने आप में डोमिनेंट अलील है, जब दोनों एक साथ आते हैं तो वो किसको शो करते हैं, जो अपना कोडोमिनेंस है उसको शो करते हैं, क्योंकि दोनों अपने इंपैक्ट को इक्वली उस ऑर्गेनिज्म में शो कर रहे हैं, तभी तो एबी ब्लड ग्रुप आया, तो किसको शो करता है, कोडोमिनेंस को। प्लियोट्रॉपी, प्लियोट्रॉपी नहीं आ सकता, ठीक है। प्लियोट्रॉपी में क्या होता है कि सर एक जीन अलग अलग जो कैरेक्टर्स हैं उनको शो कर रहा है, रेगुलेट करता है, वो भी नहीं आ सकता। सेग्रीगेशन, गैमेट फॉर्मेशन के समय जो जीन के अलील्स अलग अलग हो जाती हैं, जो क्रोमोसोम्स का सेग्रीगेशन होता है वो कहलाते हैं बेटा, ठीक है। इनकम्प्लीट डोमिनेंस, इनकम्प्लीट डोमिनेंस नहीं आ सकता, जैसे स्नैपड्रैगन के अंदर देखा तो इंटरमीडिएट जो बनता है बेटा, फर्स्ट जनरेशन जो हाइब्रिड्स बनते हैं वो इंटरमीडिएट टाइप के बनते हैं। जैसे आपने जो फ्लावर कलर देखा, एंटीराइनस मेजस जो है बेटा फोर ओ क्लॉक हो गया, उनके जो फ्लावर कलर देखे तो डोमिनेंट रेड, रिसेसिव जो था वो व्हाइट, ठीक है। जब उनका क्रॉस करवाया गया तो फर्स्ट जो जनरेशन आई बेटा एफ वन जनरेशन, उसके अंदर सभी हाइब्रिड टाइप के बने थे और वो हाइब्रिड थे पिंक कलर के बेटा, तो वो इंटरमीडिएट टाइप जो फिनोटाइप है वो शो करते हैं, तो ये भी नहीं आएगा, तो आंसर हो गया अपना second. Next 138, what is the genotype, क्या पूछा है, जीनोटाइप, जेनेटिक मेकअप के बारे में पूछ रहा है वहां पर। Genotype ratio of a Mendelian monohybrid cross, एक कैरेक्टर को लेकर किया गया जो क्रॉस है बेटा, जैसे जो हाइट ऑफ पी प्लांट है उसको अगर क्रॉस करते हैं तो उससे क्या होगा, मैं डायरेक्टली जीनोटाइप से ही शो करता हूं, इनके गैमेट्स जो आएंगे बेटा, वो ये बनेंगे। जब इनके अंदर क्रॉस हुआ तो F1 generation आ गया, जिसके अंदर सभी टॉल प्लांट होंगे और हाइब्रिड होते हैं। जब इनके अंदर सेल्फिंग होगा बेटा, क्या करवाएंगे, सेल्फिंग जब करवाते हैं तो क्या होगा, हम प्यूनेट स्क्वायर के बॉक्स के रूप में शो करते हैं बेटा, कैपिटल टी स्मॉल टी, ये गैमेट्स बने बेटा। तो यहां पर जब हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं तो ये F2 generation आ गया बेटा। तो F2 generation के समय अब यहां फिनोटाइप तो दो ही है, ये सभी जिनको अंडरलाइन किया बेटा ये टॉल को शो करेंगे, तो टॉल एंड ड्वार्फ, ये है फिनोटिपिक रेशियो की अगर बात करें तो टॉल हो गए थ्री और ड्वार्फ एक है केवल। अगर मैं जीनोटिपिक की बात करता हूं, it means genotype आने चाहिए, ठीक है। तो यहां पर capital T capital T one, capital T small T two है बेटा, और small T small T one. आपने इसे यही पूछा था तो ये अपना आंसर हो जाता बेटा यहां पर, ठीक है। ये टेस्ट क्रॉस को शो कर रहा है, ये डाई हाइब्रिड क्रॉस हो गया बेटा, उसका फिनोटिपिक रेशियो है, ये मोनो हाइब्रिड का फिनोटिपिक है, तो अपना जो था जेनेटिपिक रेशियो वो ये है मोनो हाइब्रिड का, तो आंसर हो गया third. Next 139, gynaecomastia is seen in case of, gynaecomastia क्या होता है बेटा, ये वो कंडीशन है जिसमें मेल के अंदर फीमेल्स के जो कैरेक्टर हैं वो शो होने लगते हैं, जो ब्रेस्ट होता है बेटा, मेमोरी ग्लैंड्स है वो वेल डेवलप हो जाते हैं बेटा, ठीक है, स्टेराइल रहता है। तो यहां पर देखते हैं किसके अंदर है बेटा, ये जो कंडीशन है बेटा मेल के अंदर है, और मेल के अंदर क्या हुआ, एक एक्स क्रोमोसोम ज्यादा हो गया नॉर्मल से, उसके कारणवश ये हुआ। तो ये आता है अपना जो क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम है उसके अंदर बेटा। तो यहां पर देख लेते हैं, आंसर आ गया सेकंड। क्रोमोसोमल एबरेशंस के अंदर हम डिस्कस करते हैं इसको, तो एक्स एक्स वाई ये कंडीशन आ जाती है बेटा इसके अंदर। डाउन सिंड्रोम में क्या कंडीशन है बेटा, जो क्रोमोसोम नंबर 21 है, क्रोमोसोम नंबर 21 है, फर्स्ट लिख दिया ट्वेंटी फर्स्ट है, उसकी ट्राइसोमी हो जाती है बेटा। ट्वेंटी फर्स्ट क्रोमोसोम नॉर्मली दो होते हैं, वो तीन हो जाते हैं बेटा यहां पर। टर्नर सिंड्रोम में क्या होता है, क्या कंडीशन आती है, एक्स जीरो कंडीशन हो जाती है बेटा, एक एक्स क्रोमोसोम जो है फीमेल के अंदर वो नहीं प्रेजेंट होता है, केवल एक्स जीरो कंडीशन आती है। हीमोफीलिया के अंदर जो हीमोफीलिया का जीन है बेटा एक्स क्रोमोसोम पे वो म्यूटेट हो जाता है, तो इसको एक्स सी, एक्स सी ये फीमेल के अंदर हीमोफिलिक, सॉरी एच सी तो कलर ब्लाइंडनेस के लिए लेते हैं बेटा, ये हो गया। मेल के अंदर अगर देखें तो एक एक्स अगर वो भी अफेक्टेड हो बेटा तो हीमोफिलिक कंडीशन होगा, जिसको ब्लीडर्स डिजीज और रॉयल डिजीज के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो अपना जो आंसर है वो हो गया second. Next question number 140, which of the following is a lobe fin fish. ये अपने इवोल्यूशन वाला जो चैप्टर बेटा उसमें पैराग्राफ दे रखा था, ठीक है, तो उसके अंदर लिखा है लोब फिन फिश जो है बेटा वो कैलेकेंथ, जो सिलेकेंथ है बेटा, सिलेकेंथ है उसको कहते हैं, तो डायरेक्टली आंसर हो गया बेटा लोब फिन फिश सिलेकेंथ है। ठीक है, ये रो, कतला, रोहू, सी हॉर्स ये नहीं आते बेटा इसके अंदर। ठीक है, next 141, cells form in bone marrow include. Bone marrow के अंदर बेटा जो अपनी आरबीसी है और डब्ल्यूबीसी है दोनों का फॉर्मेशन होता है। ठीक है, तो यहां पर आरबीसी आ सकता है सर, ल्यूकोसाइट्स वो भी आ सकता है। अब जो सेकंड ऑप्शन है उसमें दोनों लिखे बेटा, तो अपना आंसर क्या रहेगा, आरबीसी एंड ल्यूकोसाइट। लिम्फोसाइट भी तो उसी में ही ग्रो करते हैं बेटा, जो ल्यूकोसाइट्स हैं उसी के अंदर आते हैं लिम्फोसाइट, बी एंड टी lymphocytes. ठीक है, तो ये तीनों भी आ सकते थे, लेकिन इसमें क्या है बेटा, ये सारे जो ऑप्शंस हैं वो सभी इंक्लूड हो गई, आरबीसी एंड ल्यूकोसाइट्स, जिनको ल्यूकोसाइट्स को डब्ल्यूबीसी कहते हैं। तो आंसर हो गया सेकंड बच्चे। ठीक है, next 142 question, where did Australopithecines live. ये एनसीईआरटी की लाइन है। ऑस्ट्रेलोपिथिकन्स जो है बेटा वो कहां रहते थे, ईस्ट अफ्रीका के ग्रासलैंड्स में रहते थे बेटा। डायरेक्टली आंसर है एनसीईआरटी की लाइन से, तो थर्ड हो गया। Next question number 143, inheritance of skin colour. Skin colour जो है बेटा उसके तीन अलग अलग जीन होते हैं, एबीसी जैसे ह्यूमंस के अंदर देखा, इज एन एग्जांपल ऑफ. अब यहां पर कलर्स का वेरिएशन आ रहा है बेटा, अलग अलग रहता है। ठीक है, ये किसका एग्जांपल है, ये पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस जो क्वांटिटेटिव टाइप इनहेरिटेंस है उसको शो करता है बेटा। तो पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस का जो एग्जांपल हो गया ये। ठीक है, अगर यहां देखो सारे कैपिटल आ गए तीनों जीन, ठीक है, डोमिनेंट टाइप के आ गए तो डार्क कलर का होगा पर्सन, और अगर सभी रिसेसिव आ गए तो एल्बिनो टाइप का बन जाता है बेटा। ठीक है, फिर इंटरमीडिएट जो भी अलग अलग कलर्स है बेटा उनका वेरिएशन आ जाता है। यहां पर सबसे ज्यादा जो है बेटा वो इस कलर के रहते हैं, ठीक है, नहीं डार्क और नहीं लाइट, इंटरमीडिएट जो इंटरमीडिएट टाइप के हैं वो सबसे ज्यादा पर्संस प्रेजेंट होते हैं बेटा। तो ये किसको शो करता है? पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस को। पॉलीजेनिक का मतलब क्या है कि बहुत सारे अलग अलग जीन बेटा, मोर देन टू और more than two genes regulate a single character. ठीक है, जैसे ह्यूमंस के अंदर स्किन, जो स्किन कलर है बेटा वो तीन अलग अलग जो जीन्स थे उनसे रेगुलेट हो रहा है। क्रोमोसोमल एब्रेशन, जैसे अभी अभी हमने डिस्कस किया पीछे बेटा, क्रोमोसोमल एब्रेशंस के जो अलग अलग ठीक है डिसऑर्डर्स हैं उनको डिस्कस किया था। पॉइंट म्यूटेशन, पॉइंट का मतलब सिंगल, एक न्यूक्लियोटाइड जो है अगर उसमें बदलाव हो गया, ठीक है, वो पॉइंट म्यूटेशन वाला, जैसे सिकल सेल अनीमिया वाला बेटा, वो पॉइंट म्यूटेशन का एग्जांपल है। ठीक है, जीयूजी की जगह जीएजी आ गए जैसे, तो पॉइंट म्यूटेशन जैसे शो करता है वहां पर। ठीक है, ये भी नहीं आ गया। इनकम्प्लीट डोमिनेंस तो आ ही नहीं सकता, इंटरमीडिएट्स बनते हैं सर इसमें। ठीक है, तो अपना आंसर है जो थर्ड आ जाता है यहां पर। Next question number 144, which of the following bone is not a part of, जो भाग नहीं है बेटा किसका? अपेंडिकुलर स्केलेटल सिस्टम का। अपेंडिकुलर स्केलेटल सिस्टम है अपने दोनों हाथ, ठीक है, दोनों पैर, पेक्टोरल गिर्डल, पेल्विक गिर्डल बेटा, ये दोनों, ये सभी इंक्लूड हो जाते हैं। ठीक है, अब हाथ के अंदर जो बोन है वो ये humerus, radius, ulna, carpals, metacarpals, phalanges. पैर के अंदर अगर देखें ऐसे ही तो femur, tibia, fibula, patella bone है, नी कैप बोन जिसको कहते हैं। फिर टार्सल आ जाते हैं बेटा, टार्सल के बाद जो है मेटाटार्सल्स और फेलेंजिस। ठीक है, तो यहां पर और क्या क्या है, जो पेक्टोरल गिर्डल है बेटा उसमें क्लेविकल और स्कैपुला बोन। ठीक है, ऐसे ही जो हमारा पेल्विक है उसमें कोक्सल बोन आ गए, इलियम इस्चियम प्यूबिस के फॉर्मेशन से हुआ था बेटा, फ्यूजन से, तो ये भी प्रेजेंट होता है, टीबिया भी रहेगा, क्लेविकल भी। स्टर्नम जो बोन है, चेस्ट बोन बेटा, ये वाली जो बोन है चेस्ट बोन, ये किसमें आती है? एक्सियल जो स्केलेटल सिस्टम बेटा उसके अंदर इंक्लूड होता है, तो ये नहीं आएगा, तो आंसर तो अपना यही होगा। नोट पार्ट पूछा था, फोर्थ आंसर हो जाता है बेटा इसके साथ ही। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है बेटा, question number 145, in a cross between individuals of homozygous for A and B with wild type, plus plus से इंडिकेट करते हैं बेटा वाइल्ड टाइप को, डोमिनेंट टाइप जो दिखा रखे हैं यहां पर। In this cross 600 out of 1000, total कितने हैं? 1000, जिसमें से 600 इंडिविजुअल्स हैं बेटा वर पेरेंटल टाइप, किस तरह के हैं? पेरेंटल टाइप के हैं। अब 1000 टोटल है, उनमें से पेरेंटल टाइप 600 हो गए, तो रिकम्बिनेंट टाइप कितने बने?
जो रिकम्बिनेंट टाइप के हो गए बेटा यहां पर टोटल 1600 पेरेंटल, तो हम माइनस कर देते हैं सर। रिकम्बिनेंट टाइप अगर देखें तो 1000 माइनस 600 कितने आ गए, 400 इंडिविजुअल्स रिकम्बिनेंट टाइप के हो गए। The distance between the A and B is, A और बी के बीच में डिस्टेंस क्या होगा बेटा, तो ए और बी के बीच में डिस्टेंस निकालने के लिए बेटा हम यहां पर क्या करते हैं, जो फ्रीक्वेंसी है वो कैलकुलेट कर लेते हैं रिकम्बिनेंट्स की, परसेंटेज या फ्रीक्वेंसी ऑफ रिकम्बिनेशन कैलकुलेट किया, कितना आ गया 40, और जितना परसेंटेज आया बेटा उतना ही मैप यूनिट क्या है, इन दोनों ए और बी जो जीन है उनके बीच की दूरी कैलकुलेट होता है बेटा। यही क्या है, दूरी के रूप में अगर देखते हैं तो डिस्टेंस उनके बीच का जो है बेटा वो 40 मैप यूनिट, या कई बार बेटा सेंटीमॉर्गन जो है उसे रिप्रेजेंट कर देते हैं, ठीक है, कैपिटल सी और एम स्मॉल यहां पर, तो सेंटीमॉर्गन से ही कर दिया तो आंसर क्या हो गया अपना यहां पर 40 मैप यूनिट बेटा। ऐसे कैलकुलेट करते हैं। कई बार क्या होता है पेरेंटल नहीं लिखकर यहां पर रिकम्बिनेंट टाइप ही लिख दिया और उसका नंबर बदल देता है, यहां कह दिया 350, तो उसके अनुसार हम उसको सोल्व करेंगे बेटा, ठीक है। तो आंसर हो गया third. Next question number 146, which of the following statement regarding Sertoli cell is correct? जो सर्टोली सेल्स है बेटा, ठीक है, जिनको हम नर्स सेल के नाम से जानते हैं, किसके नाम से, नर्स सेल के नाम से जानते हैं। ये क्या करती है बेटा, जो स्पर्मेटिड है उसका हेड पार्ट इसके साथ फ्यूज हो जाता है, उसको नरिशमेंट न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करता है और उसके अंदर डिफरेंशिएशन कराकर बेटा क्या बना देगा उसको, मैच्योर जो स्पर्मेटोजोआ है उसका फॉर्मेशन हो जाता है वहां पर, ठीक है। तो यहां देखते हैं कहां प्रेजेंट है, फाउंड इन सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल, ये तो करेक्ट है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में प्रेजेंट है। सिक्रेट टेस्ट नहीं, टेस्टोस्टेरोन का प्रोडक्शन नहीं करता बेटा, टेस्टोस्टेरोन जो हार्मोन है उसका प्रोडक्शन बेटा जो लीडिंग सेल्स हैं वो करती है, तो ये इनकरेक्ट हो गया। It is it is the place where spermatozoa is concentrated and store until ejaculation. बेटा ये अभी हमने डिस्कस किया था, जो एपिडिडाइमिस है उसके अंदर आता है बेटा, ये इनकरेक्ट हो गया। It is third, it secreted spermatozoa activating substance like fructose and citrate. ये सेमाइनल जो फ्लूइड है बेटा उसके अंदर रहता है जो सिट्रिक एसिड है, ठीक है। अगर सिट्रेट आयन लिख दिया बेटा, कैल्शियम के साथ लिख दिया इसको, तो वो जो अपना प्रोस्टेट ग्लैंड है उसके सिक्रेशन में पाए जाते हैं, ठीक है, ये नहीं आएगा।
फोर्थ जो है it is found in seminiferous tubule, correct. Function as nurse cell, correct, for the differentiation of spermatozoa. जो डिफरेंशिएटिंग प्रोसेस हुई बेटा, जिससे स्पर्मेटिड जो था वो किसमें कन्वर्ट हो गया, स्पर्मेटोजोआ के अंदर, ठीक है, उसके लिए फूड दे रहा था, एकदम करेक्ट स्टेटमेंट। तो आंसर हो गया अपना फोर्थ यहां पर। ओके, हाँ बेटा, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 147, pneumatic bone are present in. Pneumatic मतलब होलो बोन है बेटा, जिसके अंदर एयर फील्ड होती है उसको न्यूमेटिक बोन कहते हैं। जो हमारे एव्स होते हैं, पक्षी होते हैं बेटा, उनके अंदर पाई जाती है। तो यहां पर ये देखते हैं आर्कियोप्टेरिक्स कनेक्टिंग लिंक है बेटा, इनके अंदर जो बोन है बेटा वो बोन मैरो फील्ड होता है इसके अंदर, ये नहीं आ सकता। जो किलोन है बेटा वो मरीन जो टर्टल होता है वो हो गया, ये भी नहीं आ सकता सर, मरीन टर्टल भी नहीं रहेगा। कॉर्वस, जो कॉर्वस है बेटा वो क्रो को कहते हैं, कौवा जो होता है, हाँ वो बर्ड है, उसके अंदर मिलेगा बेटा ये। जो टेरोपस है बेटा, ठीक है, टेरोपस क्या है, फ्लाइंग जो फोक्स है बेटा उसको कहते हैं, ठीक है, ये मैमल्स के अंदर आई जाती है, तो ये भी नहीं रहेगा। तो आंसर जो हो गया बेटा अपना थर्ड हो जाता है इसका। Next question number 148, shape of Henle loop and vasa recta are. जो हेनले लूप है बेटा वो हेयर पिन शेप का होता है और वासा रेक्टा है वो यू शेप का है बेटा। एनसीईआरटी का पॉइंट है, तो यहां देख लेते हैं, hair pin shape and U shaped respectively. Answer हो गया third. Next 149, immunity acquired after corona infection. अभी अभी मैंने बताया कोरोना अगर हो गया बेटा तो पैथोजन एंटर किया, अगर पैथोजन हमारी बॉडी में एंटर करता है तो हमारा इम्यून सिस्टम बेटा उस पैथोजन को खत्म करने के लिए क्या करेगा, एंटीबॉडीज का फॉर्मेशन खुद करता है। तो उस तरह की जो एंटीबॉडी बनती है बेटा, जब हमारी खुद की बॉडी ने बनाई तो वो गया एक्टिव टाइप की इम्यूनिटी बेटा, क्या हो गया, एक्टिव। और बाहर से अगर इनटेक करते हैं हम तो पैसिव इनहेट जो हमें जन्म से मिलती है बेटा, ठीक है, जो इम्यूनिटी हमें जन्म से मिली है बेटा वो कहते हैं हमें इनहेट इम्यूनिटी को बेटा, ठीक है। तो आंसर हो गया अपना first. Next question number 150, donor Ram. Ram क्या बेटा, डोनर है, recipient Shyam belongs to the same blood group. भाई कह दिया कि दोनों का ए ब्लड है, जैसे राम, राम का भी ब्लड ग्रुप ए है और जो श्याम है उसका भी ब्लड ग्रुप क्या है, ए ही है। Transfusion has leads to RBC agglutination.
एग्लूटिनेशन हो गया। It means भाई जैसे ही इन दोनों को डाला, भाई राम ने जब श्याम को ब्लड दिया तो क्या हो गया, एग्लूटिनेशन हो गया। ब्लड ग्रुप तो सेम है। दूसरा रोल आता है बेटा एंटीजन्स जो थे ए और बी के या ए और ए के तो सेम ही हो गए एंटीजन। उसके अलावा जो अपना आर एच है फैक्टर बेटा वो भी तो प्रेजेंट होता है आरबीसी के ऊपर, तो आर एच जो फैक्टर बेटा वो भी दोनों का अगर सेम हुआ तो तो एग्लूटिनेशन नहीं होगा बेटा। ठीक है भाई, श्याम के अंदर उस आर एच के अगेंस्ट एंटीबॉडीज नहीं बनेंगी। अगर दोनों पॉजिटिव होते या दोनों नेगेटिव होते बेटा तो एग्लूटिनेशन नहीं होता। और यहां कह रहा है एग्लूटिनेशन क्या हुआ है, हो गया है। तो हुआ है तो क्या हुआ कि जो डोनर था बेटा वो तो आर एच पॉजिटिव है, डोनर क्या है पॉजिटिव, और रेसिपिएंट क्या हो जाए नेगेटिव। तो क्या होगा, जैसे ही ये आर एच फैक्टर आरबीसी के ऊपर है बेटा, जैसे ही ये आरबीसी बेटा राम से किसके पास जाएगी, श्याम के ब्लड में जब जाएगी तो श्याम के ब्लड में इस आरएच फैक्टर के अगेंस्ट क्या बन जाएंगी, एंटीबॉडी बनेंगी किसके अगेंस्ट, आरएच फैक्टर के अगेंस्ट बेटा। ठीक है, जो आरएच फैक्टर है उसके अगेंस्ट क्या बन जाएंगी, एंटीबॉडीज। किसके अंदर, श्याम के अंदर। तो वो क्या करेगा, ये एंटीबॉडी इस से रिएक्ट करेंगे बेटा और इसको क्या कर देंगे, आरबीसी को एग्लूटिनेशन करा देंगे, क्लोटिंग्स बना देते हैं बेटा उसके अंदर। ठीक है, तो यहां पर जो आंसर आता है बेटा, राम होना चाहिए पॉजिटिव और श्याम होना चाहिए आरएच नेगेटिव, जिसके कारण ही एग्लूटिनेशन हुआ। अगर इसका उल्टा कर देंगे बेटा तो एग्लूटिनेशन नहीं होगा, तो आंसर ये आ जाता बेटा। अगर अगर एग्लूटिनेशन नहीं होता तो ये भी आ सकता था और ये भी आ सकता था बेटा। ठीक है, तो अपना जो क्वेश्चन है बेटा, जितने 150 तक क्वेश्चन थे 101 से, I hope आप सभी को जो भी डाउट्स थे बेटा इन क्वेश्चंस में वो आपको सॉर्ट आउट हो गए होंगे। ठीक है, आप ऐसे ही मेहनत करते रहें। ठीक है, all the best for your future exams dear.